नमस्कार, ANAADI TV के खास कार्यक्रम भाग्य समाधान में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ पूनम जैन। भाग्य समाधान, जी हाँ, भाग्य समाधान में हम आपके भाग्य का समाधान करते हैं और नई नई जानकारियां आपको देते हैं किस तरीके से आप आपके भाग्य का समाधान कर सकते हैं। अगर कोई परेशानी आ रही, कोई समस्याएं हैं तो उनको कैसे दूर करना है। और इसी के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित अरविंद तिवारी जी। पंडित जी, बहुत स्वागत है आपका। तो आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं, मंगल का मेष राशि में प्रवेश हो रहा है और इसी को लेकर आज हम पंडित जी से जानेंगे क्या इसके परिणाम हो सकते हैं, किन किन राशियों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं सबसे पहले कि पंडित जी, आज जो है मंगल का प्रवेश मेष राशि में हो रहा है तो क्या परिणाम इसके हो सकते हैं?
देखिए, <clears throat> जैसा हम सभी जानते हैं कि मंगल ग्रह अपने आप में एक बड़ा महत्वपूर्ण ग्रह है और सूर्य जिसको कहा जाता है कि वो पृथ्वी का पुत्र है, माने पृथ्वी पर जो तत्व पाए जाते हैं अमूमन वो सारे तत्व मंगल में पाए जाते हैं। और हमारे यहाँ उज्जैन में मंगलनाथ का एक बड़ा मंदिर है और कहा जाता है कि पृथ्वी मंगल की माता है। तो मंगल हमारे देश में बड़ा महत्वपूर्ण ग्रह है। और देखिए, हम जब भी कोई शुभ कार्य करते हैं तो हम उसमें कहते हैं कि भाई हम मंगल कार्य कर रहे हैं, अर्थात मंगल का तात्पर्य होता है शुभ। लेकिन मंगल ग्रह को लेकर बहुत सारी बातें हमारे मन में हमेशा गूंजती रहती हैं कि क्या मंगल शुभ होता है, मंगल जीवन में शुभत्व के काम करता है, मंगल जीवन में किस प्रकार से हमारे जीवन में क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ये बड़ा महत्वपूर्ण ग्रह है। और आप देखिए, मंगल के बारे में थोड़ा समझने की आवश्यकता है। जैसे कि सूर्य एक बड़ा ग्रह है, सूर्य ऊर्जा को लिए होता है और हमेशा इतनी उग्रता अपने आप में, इतनी ऊर्जा लिए होता है कि जो जातक सूर्य के प्रभाव वाला होता है उसको कोई भी प्रभावहीन नहीं कर पाता। ठीक उसी प्रकार से जिन जातकों की कुंडली में मंगल ग्रह बहुत महत्वपूर्ण होता है, अर्थात उच्च का होता है, वो जातक जीवन में बहुत आगे बढ़ते हैं, महत्वाकांक्षी होते हैं। जीवन में बड़ी बड़ी बड़े बड़े कार्यों को संपन्न करने में मंगल की महत्वपूर्ण भूमिका है। और मंगल ग्रह का जो आपने बात की राशि परिवर्तन, तो देखिए मंगल ग्रह वर्तमान में अपनी स्वयं की राशि यानी मेष राशि में प्रवेश कर रहा है। ये अपने आप में एक बड़ी दुर्घटना, बड़ी घटना है और इस घटना का प्रभाव न केवल देश पर पड़ेगा, विदेश पर पड़ेगा, चूंकि राशि परिवर्तन का प्रभाव पूरी दुनिया में पड़ता है। और मंगल हमेशा उग्रता और ऊर्जा लिए होता है। और मंगल कई मामलों में आप इस बात को भी समझिए कि आंदोलन जो देश और दुनिया में हो रहे हैं, उन आंदोलनों में भी मंगल की भूमिका सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भारतवर्ष की कुंडली को देखकर मैं आपको बताऊँ तो भारतवर्ष की कुंडली में मंगल दो प्रमुख भावों का स्वामी है, अर्थात जनता के भाव का स्वामी है। मंगल जो है वो भारत की कुंडली में व्ययेश भी है, अर्थात हमारे जो देश विदेश खासतौर से हमारे पड़ोसियों से कैसे संबंध होंगे उसका निर्धारण भी कई मामलों में मंगल के द्वारा किया जाता है। तो आप ये मानकर चलिए कि मंगल का जो मेष राशि में परिवर्तन है वो अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण है।
जी पंडित जी, जिस तरीके से आपने बताया अभी के देश विदेश पर भी प्रभाव पड़ते हैं, साथ ही हम भारतवर्ष की अगर बात करें तो अभी किसान आंदोलन चल रहा है और भी कई तरीके की समस्याएँ भारत में चल रही हैं। अब जैसे ही अगर मंगल का प्रवेश मेष राशि में हो रहा है तो किस तरीके के परिवर्तन हमें भारत में देखने को मिल सकते हैं? और
देखिए, मंगल का मेष राशि में जो परिवर्तन है ये अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण है। आप भारतवर्ष जो स्वतंत्र भारत की कुंडली है, यदि आप उसको बहुत ध्यान से देखें तो वृषभ लग्न की कुंडली है। वृषभ लग्न की कुंडली में मंगल दो प्रमुख भावों का स्वामी ग्रह है, अर्थात बारहवें भाव और सप्तम भाव। सप्तम भाव को अमूमन हम तीन प्रकार से उस, उस जोड़कर देखते हैं। सप्तम भाव व्यवसायिक संबंधों का भाव होता है, सप्तम भाव वैदेशिक नीति का भाव होता है, सप्तम भाव जनता का भाव होता है, चूँकि चौथा भाव जनता के सुख का भाव होता है, और सप्तम भाव जनता के साथ शासक वर्ग के क्या संबंध होंगे उसके भाव को निर्धारण करता है। अब बात करते हैं, आपने पूछा कि मंगल का क्या प्रभाव देश पर पड़ेगा और किसान आंदोलन की आपने खास तौर से बात की। देखिए, किसान आंदोलन ये प्रारंभ हुआ लगभग आज से दो महीना पहले, जब मंगल मेष राशि में ही गोचर कर रहा था। उस समय मेष राशि में वो लगभग वक्रीय गति से घूम रहा था। तो उस समय जब किसान आंदोलन हुआ, किसान आंदोलन हुआ पंजाब में, और पंजाब से वो आगे बढ़ा और पंजाब से आगे बढ़कर वो नवंबर के महीने में जब मीन राशि में मंगल का गोचर था, मीन राशि में मंगल के गोचर होने के कारण वो कहाँ तक पहुँच गया? दिल्ली तक। आप देखिए, दिल्ली की मीन राशि है। हमेशा आप देखिए कि जब भी आ, जो मीन राशि का शहर है दिल्ली, पिछले साल भी आपने एक बड़ा आंदोलन देखा, दो साल से, और कई बार हम नवंबर और दिसंबर के महीने में ही इस प्रकार का आंदोलन देखते हैं, जिनमें आपने पहले देखा एक बार अन्ना हजारे का आंदोलन हुआ था 2012-13 के आसपास, उस समय भी कमोबेश इसी प्रकार की ग्रह स्थितियां थी। इसके बाद आपने एक और आंदोलन देखा, शाहीन बाग का आंदोलन, उसने भी दिल्ली को लगभग हाईजैक सा कर लिया था, आना जाना दिल्ली से थोड़ा मुश्किल हो गया था। और आप इस समय देखिए कि जब मंगल मीन राशि में था और जब तक मीन राशि में रहा उसने दिल्ली को पूरी तरह से बंधक बना दिया। और अब आप देखिए कि मंगल का राशि परिवर्तन हो रहा है मेष राशि में और ये रहेगा 14 फरवरी तक मेष राशि में। तो आप देखिए कि किसान आंदोलन बहुत लंबे समय तक खींचने वाला है, क्योंकि मंगल जनता के भाव का स्वामी है और जनता में खास तौर से जो किसान हैं, एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हैं, उनमें उग्रता ला रहा है। उसके पीछे का कारण क्या है? बुध। हमको बुध ग्रह को भी थोड़ा समझने की आवश्यकता है कि वर्तमान में बुध ग्रह धनु राशि में सूर्य के साथ युति बनाकर पड़ा हुआ है और धनु राशि भारतवर्ष की कुंडली में अष्टम भाव में बैठी हुई है और बुध का वहाँ पर अस्त होकर बैठना कहीं ना कहीं किसानों में उग्रता लाता रहेगा। तो देखिए, मंगल का राशि परिवर्तन मेष राशि में और उधर बुध का धनु राशि में अस्त होकर पड़ा रहना कहीं ना कहीं इस बात को इंडिकेट करता है कि हम आ, किसान आंदोलन को लेकर ना तो उतने गंभीर हैं और ना ही भविष्य में कोई गंभीरता दिखने वाली। और मुझे लगता है ये किसान आंदोलन इसी प्रकार की गति को लेकर समाप्त होगा। और एक चीज़ और मंगल को लेकर समझने की आवश्यकता है कि मंगल चूंकि बारहवें भाव में उसका ट्रांजिट है, अपनी चौथी दृष्टि से भारतवर्ष के खासतौर से दो पड़ोसियों पाकिस्तान और चाइना को बहुत तंग करेगा, क्योंकि उनकी कुंडली में वो एकादश भाव में ट्रांजिट कर रहा है, तो उनकी कुंडली में भी परे, परेशानी है, तो उनका पड़ोसियों से विवाद होगा। इसके कारण जो सबसे बड़ी घटना देश को लेकर घटने वाली है, मुझे लगता है भारत और पाकिस्तान के बीच में एक छोटी सी लड़ाई, भले ही वो तीन या चार दिन की हो या पंद्रह दिन की एक छोटी सी लड़ाई हो, ये होने की पूरी संभावना दिखाई देती है।
जी पंडित जी, जिस तरीके से भारत चाइना संबंधों की आपने बात की और यहाँ पर भारत और पाकिस्तान के संबंधों का भी हम जिक्र करेंगे, लेकिन उससे पहले हम राशि के जातकों के बारे में भी जान लेते हैं किस राशि पर प्रभाव मंगल का कैसा पड़ने वाला है। तो पहले हम तीन राशियों के बारे में आपसे जानेंगे, मेष, वृषभ और मिथुन राशि के बारे में जानते हैं कि किस प्रकार उनकी राशि में परिवर्तन होगा और क्या लाभ और क्या नुकसान उनको होने वाले हैं, वो आप जानकारी दे दीजिए।
बिल्कुल मैं आपको बतलाना चाहूँगा। तो सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं मेष राशि की। तो देखिए, मेष राशि का स्वामी ग्रह है मंगल और उसी राशि में मंगल का प्रवेश हुआ, तो ये मेष राशि वाले जातकों के लिए तो बड़ा शुभ माना जाता है। खासतौर से अभी तक जो आपको मानसिक तनाव कहीं ना कहीं बढ़ रहे होंगे तो वो मानसिक तनावों में कहीं ना कहीं कमी आएगी, स्वास्थ्य आपका बेहतर होगा, मन आपका बेहद प्रफुल्लित होता है, क्योंकि जब राशि स्वामी अपने घर में प्रवेश करता है तो वो कम से कम उस राशि के जातकों को बहुत लाभ देता है। तो मेष राशि वाले जातकों के लिए आने वाले जो समय है, खासतौर से चौदह फरवरी तक, वो बेहद लाभकारी बना हुआ है। मन आपका बेहद प्रसन्न बना रहेगा, कामकाज में आपको लाभ की प्राप्ति होगी और यदि आप प्रेम संबंधों से जुड़े हुए हैं तो निसंदेह उसमें आपको लाभ की प्राप्ति होने वाली है।
वैवाहिक संबंध सामान्य बने रहेंगे, क्योंकि लग्न में मंगल का प्रवेश हुआ है तो वो वैवाहिक संबंधों को थोड़ा तनावपूर्ण अवश्य बनाएगा, तो थोड़ा ध्यान रखें। यदि आप पति है तो पत्नी, पत्नी है तो पति, तो थोड़ा सा ध्यान रखें कि आपस में संबंध ठीक रहें। अब माता पिता के लिए खासतौर से कोई बहुत लाभकारी नहीं रहेगा, उनके स्वास्थ्य का थोड़ा आप ध्यान रखिए। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़, धन लाभ होने की पूरी संभावना अवश्य बनती है। अगली राशि की मैं बात कर लेता हूं तो वृषभ राशि है। तो देखिए, वृषभ राशि से मंगल का गोचर बारहवें भाव में हो रहा है और मंगल का बारहवें भाव में गोचर तनाव बढ़ाने वाला है। तो आपके मित्रों परिजनों से कहीं ना कहीं तनाव बढ़ा रहेगा, संतान को लेकर चिंता बनी रहेगी, मानसिक और बिना वजह का खर्च जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ सकता है, तो उस चीज़ को लेकर परेशानी जीवन में आपकी आ सकती है, तो थोड़ा सा ध्यान रखें। सबसे महत्वपूर्ण चीज जो वृषभ राशि वाले जातकों को करना है, वाहन बेहद सावधानी से चलाना है, स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखना है, वैवाहिक संबंधों में तनाव रहेगा तो तनाव को दूर करें, प्रेम संबंधों से बचने की कोशिश करें, इसका पूरी तरह से ध्यान रखेंगे तो आपको अवश्य लाभ होगा। बात करते हैं अगली राशि यानी मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि से मंगल का गोचर एकादश भाव में है, लेकिन मंगल का गोचर एकादश भाव में लाभ तो देगा, परंतु धन संबंधी कार्यों में वो तनाव अवश्य देगा। आपको जो धन को लेकर परेशानी है तो वो परेशानी कहीं ना कहीं बढ़ी रहेगी, लेकिन मिथुन राशि वाले जातकों को कार्य क्षेत्र में उन्नति वो अवश्य देने जा रहा है, क्योंकि एकादश भाव का मंगल अपनी अपनी सप्तम दृष्टि पंचम भाव पर रखेगा और अष्टम दृष्टि से आपके विरोधियों का वो विनाश करेगा। तो मिथुन राशि वाले जितने भी जातक हैं उनका स्थान परिवर्तन होने का योग है, कामकाज में उन्नति पाने का योग है, और सबसे महत्वपूर्ण चीज प्रेम संबंध, व्यावसायिक संबंध और वैवाहिक संबंध तीनों में बहुत शुभता मंगल के कारण आने जा रही है।
जी बिल्कुल पंडित जी, आपने तीन राशियों के बारे में बताया, तो बिल्कुल जिस तरीके से पंडित जी ने आपको बताया क्या आपको लाभ मिलने वाला है और क्या नुकसान हो, हो सकते हैं और उनके लिए आपको क्या उपाय करने हैं, वो सारी चीज़ें पंडित जी ने आपको बताई। तो निश्चित ही जो है आप उन उपायों को कीजिए और जो कष्ट आने वाले हैं उन, वो ज़रूर उन उपायों से दूर होंगे। ये हम उम्मीद कर सकते हैं कि जो पंडित जी के द्वारा आपको जानकारी दी जा रही है वो कहीं ना कहीं बहुत महत्वपूर्ण है। पंडित जी, जिस तरीके से अब हम बात कर रहे थे कि भारत और चाइना के संबंध काफ़ी समय से हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो है बहुत ज़्यादा अब उन संबंधों में खटास आ रही है। पिछले कुछ समय से एक साल में हमने देखा, और वहीं अगर भारत पाकिस्तान के संबंधों की बात की जाए तो वो भी हम देख रहे हैं कि तनावपूर्ण स्थिति सीमा पर बनी ही हुई रहती है। तो उन पर और किस तरीके के प्रभाव पड़ सकते हैं, क्या कोई सुधार या फिर जिस तरीके से जो है लगातार हम जिस तरीके की स्थिति देखते आ रहे हैं वो आगे भी बरकरार रह सकती है?
बहुत ही सुंदर आपने प्रश्न किया और देखिए ये भारतीय राजनीति और ज्योतिष का एक बड़ा सुंदर सा प्रश्न है। तो मैं सबसे पहले भारत और चाइना की बात कर लेता हूँ। देखिए चाइना, हमारे संबंध चाइना से जो बिगड़ना प्रारंभ हुए वो 6 मार्च 6 मई 2019 के बाद से संबंध बिगड़ना शुरू हुए, क्योंकि 6 मार्च को कोरोना वायरस वहाँ पे सबसे पहले उन्होंने इन्वेंट किया और ये इन्वेंट उन्होंने ये सोच कर किया था कि वो पूरी दुनिया पे एक प्रकार से आर्थिक शिकंजा कस लेंगे। उसकी दवाई उनके पास थी, मास्क उनके पास थे, पीपी किट उनके पास थी और उससे जुड़े हुए जितने भी सामान थे वो सब चाइना ने पहले से बना कर रखे थे। लेकिन आप देखिए ग्रहों का ये खेल होता है। चाइना की जो कुंडली है वो मेष लग्न और मिथुन राशि के वो देश है। मेष लग्न होने के कारण मेहनत बहुत करते हैं, मिथुन राशि है तो इमेजिनेशन पावर बहुत है। लेकिन राहु का ट्रांजिट हुआ, आप देखिए कि राहु जब भी किसी राशि पर प्रवेश करता है तो वो हमेशा तंग हो जाता है। तो आप देखिए कि कहीं ना कहीं से 6 मार्च 2019 के बाद से चाइना का एक दौर कमजोर, माने वो अपने अस्ताचल की ओर आगे बढ़ने लगा। जो एक बड़ी आर्थिक महाशक्ति होती थी वो आर्थिक रूप से कमजोर होना प्रारंभ हुई। राहु का ही वो प्रभाव था जिसके चलते भारत के साथ उसके संबंध खराब होना शुरू हुए। राहु ही वो ग्रह था जिसके कारण उसके पूरी दुनिया से संबंध खराब होना शुरू हुए। देखिए राहु का ट्रांजिट अभी आ, आ, सितंबर के महीने में राहु मिथुन राशि से निकलकर वृषभ में चला गया। वृषभ भारत के लग्न का ग्रह है और उसमें राहु का प्रवेश हुआ। अब बात करते हैं मंगल, क्योंकि राहु के कारण भारत और चीन के संबंध बहुत खराब हो गए, सीमा पर तनाव की स्थिति हुई और हमारे देश के कुछ सैनिकों को चाइना के सैनिकों के द्वारा हताहत किया, बदले में भारतीय जवानों ने भी उनके चौंसठ जवानों को मार डाला। लेकिन आप देखिए कि इस तरह का संघर्ष पिछले कई वर्षों से भारत और चीन के बीच में नहीं हुआ था। ये संघर्ष को आगे बढ़ाया किसने? राहु ने। अब आप देखिए कि मंगल, जिसका ट्रांजिट अब मेष राशि में हो रहा है, जब तक मंगल और बीच में भी मंगल मेष राशि में चलता रहा, जिसके कारण भारत और चीन के संबंध लगातार खराब रहे और वापस वही मंगल जिस समय भारत और चीन के बीच में ये जो खूनी झड़प हुई थी, जो लद्दाख के इलाके में जो झड़प हुई थी, लद्दाख चूंकि वो भी एक प्रकार से मेष राशि का जगह है, वहाँ पर भी मंगल का बड़ा प्रभाव है, क्योंकि वहाँ के लोग बहुत मेहनती होते हैं, क्योंकि मंगल जातकों को बड़ा मेहनती बनाता है। बात करते हैं भारत और चीन के वर्तमान संबंधों को लेकर, क्योंकि इस समय दोनों देशों की सेनाएं लगभग एक दूसरे के आमने सामने खड़ी हुई हैं, eye to eye ball contact है। और आप देखिए वहाँ पर टेम्परेचर क्या है, माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस के बीच में भारत और चीन की सेनाएं खड़ी हुई हैं। चीन को पसीना आ रहा है क्योंकि उसने कभी कल्पना नहीं की थी कि भारत इस प्रकार से व्यवहार करेगा, भारत इतना स्ट्रांगली उनके सामने खड़ा होगा। ये पिछले 20 सालों में चीन ने कभी कल्पना नहीं की थी और भारत खड़ा हो गया। और ये प्रभाव मंगल के कारण है। मंगल चूंकि भारत की लग्न कुंडली से बारहवें भाव में यानी मेष राशि में उसका गोचर है, और मंगल चूंकि वर्तमान में चूँकि चाइना का लग्नेश है और वो पराक्रम भाव में बैठा हुआ है और उसकी चौथी दृष्टि छठे भाव पर है, अर्थात शत्रु पक्षों में बहुत ज़्यादा तनाव रहेगा। तो 14 फरवरी तक का जो समय है भारत चीन को लेकर ये बहुत तनाव की स्थिति है और इसमें मुझे लगता है कि कोई ना कोई छोटा खूनी संघर्ष अवश्य होगा। क्योंकि आपका अगला प्रश्न पाकिस्तान को लेकर था कि भारत और पाकिस्तान के बीच में किस प्रकार से संबंध होंगे, तो पाकिस्तान की भी राशि, पाकिस्तान भी मेष लग्न और मिथुन राशि का देश है, आर्द्रा नक्षत्र में उसका जन्म हुआ है और राहु इस समय उसकी राशि से बारहवें भाव में गोचररत है। और आप देखिए कि मंगल भी वहां पर पराक्रम भाव में पहुंचा हुआ, लगभग एक जैसी स्थिति है। छठे भाव को देख रहा है मंगल और भारत की कुंडली में मंगल जो है इस समय बारहवें भाव में है। तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ा जो संकट है देशों में, जहां पर युद्ध होने की 99% संभावना है, वो केवल भारत और पाकिस्तान है। दोनों के बीच में एक बड़ा युद्ध, मुझे लगता है कि 14 फरवरी से पहले तक एक छोटा मोटा बड़ा युद्ध होने की पूरी संभावना है। यह मंगल के कारण है और लग्न में राहु बैठे होने के कारण है। और अष्टम भाव में चूंकि बुध अस्त होकर पड़ा हुआ है, पंचम भाव का स्वामी, हमारे देश के जो शासक सत्ता वर्ग है उनके भाव का स्वामी वहां पर पड़ा हुआ है, जिसके चलते कहीं ना कहीं देश में आंतरिक संघर्ष, जनता के बीच में द्वंद्व और बहुत सारे बड़े-बड़े आंदोलन होने की संभावना है और उसमें मंगल की बहुत बड़ी भूमिका है।
जी बिल्कुल पंडित जी, ये तो हो गई भारत चाइना संबंधों की बात और भारत पाकिस्तान संबंधों की बात। तो 14 फरवरी तक का जो समय है उससे पहले कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि छोटे मोटे युद्ध या फिर इस तरीके की कोई स्थिति हम देख सकते हैं तनावपूर्ण। अब अगर बात करें अगली राशियों की, अगली राशि की, की राशि के जातकों की, तो किस तरीके का जो है उनकी राशियों में परिवर्तन देखा जा सकता है। अगली राशियों की अगर हम बात करें कर्क, सिंह और कन्या, किस तरीके का प्रभाव जो है उनकी राशियों पर पड़ेगा?
देखिए, मैं बात कर लेता हूँ कर्क राशि। तो कर्क राशि वाले जातकों की कुंडली में मंगल चूंकि दशम भाव में बैठा है और दशम भाव का स्वामी है, तो कर्क राशि वाले जातकों के लिए समय काफ़ी बेहतर है। कामकाज में उन्नति होगी, संतान को लेकर जो परेशानियां थी वो दूर होने लगेंगी, मन बेहद प्रसन्न बना रहेगा और सबसे बड़ी बात पदोन्नति होने की संभावना है। लेकिन मंगल आपको थोड़ा एग्रेशन यानी गुस्सा अवश्य दिलाएगा, तो आप अपने गुस्से पर थोड़ा काबू रखें तो अवश्य लाभ होगा। बात करते हैं अगली राशि यानी सिंह राशि की। तो देखिए, सिंह राशि से मंगल का गोचर भाग्य स्थान में हो गया है, तो भाग्येश मंगल का वहां पर बैठना बहुत ही शुभ माना जाता है, सबसे बड़ी बात। लेकिन वो आपके खर्च को थोड़ा सा बढ़ाएगा और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आपके सुख में कहीं ना कहीं वो वृद्धि अवश्य करेगा, लेकिन आपके स्वास्थ्य को लेकर आपको थोड़ी सी चिंता अवश्य करना चाहिए, क्योंकि मंगल का मेष राशि में परिवर्तन आपके स्वास्थ्य को लेकर और मानसिक तनाव को लेकर थोड़ा सा अवश्य संभावी और थोड़ा आपको तंग अवश्य कर सकता है। बात करते हैं अगली राशि यानी कन्या राशि को लेकर। तो देखिए, कन्या राशि वाले जातकों के लिए मंगल का गोचर बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि अष्टम भाव में मंगल आपको तनाव देगा, स्वास्थ्य में कमजोरी रहेगा और व्यर्थ का आप वाद विवाद और गुस्सा लोगों से करते रहेंगे और कहीं ना कहीं वो सेहत पर नुकसान भी आपको पहुँचा सकता है। तो थोड़ा आप अपना ध्यान रखें, मन को आप शांतिपूर्वक बनाए रखें और सबसे महत्वपूर्ण चीज़, आप अपने जीवन में मंगल जो इस समय कन्या राशि में गोचरत है, तो मंगल शांति के कुछ उपाय आप अवश्य करेंगे तो निसंदेह आपको आपके जीवन में लाभ की प्राप्ति अवश्य होगी।
तो बिल्कुल कन्या राशि के जातक ज़रूर इस बात का ध्यान रखें कि शांति बनाए रखें, क्योंकि जिस प्रकार पंडित जी ने बताया कि वाद विवाद की स्थिति बन सकती है, तो अपने ऊपर ही जो है काबू रखें, मन को संयम में रखें, शांतिपूर्वक रहें, सभी से ठीक से बात करें ताकि वाद विवाद की स्थिति ना बने। पंडित जी ने आपकी समस्या का पहले ही समाधान बता दिया कि किस तरीके से आपको व्यवहार करना है। पंडित जी, जिस तरीके से अब राशियों की बात हो गई, उसके बाद देश की भी बात हमने कर ली। अगर वहीं हम मध्य प्रदेश की बात करें, क्योंकि ये साल मध्य प्रदेश की राजनीति में भी हमने काफ़ी कुछ बदलाव देखे हैं, अब साल का आखिरी दौर चल रहा है, तो क्या परिवर्तन हमें यहाँ पर मध्य प्रदेश में देखने को मिल सकते हैं?
देखिए, मध्य प्रदेश की राशि है वो भी कन्या राशि का प्रदेश है और धनु लग्नों कन्या राशि है मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के लिए मेष राशि में मंगल का गोचर बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो आप देखिए कि मध्य प्रदेश में जो विभिन्न नेता हैं, जो बहुत सारे निगम मंडल पद और मंत्री पद की चाह रखते हैं, तो उनमें कहीं ना कहीं असंतोष की भावना रहेगी। चौदह फरवरी तक मुझे लगता नहीं है कि मंत्रिमंडल का कोई विस्तार होगा या मध्य प्रदेश में संगठनात्मक कोई परिवर्तन आएगा, इसकी भी संभावनाएं थोड़ी कम दिखाई देती हैं। और सबसे बड़ी बात, मध्य प्रदेश का जो शासक सत्ता वर्ग है वो कहीं ना कहीं बहुत व्याकुलता से भरा रहेगा, क्योंकि मध्य प्रदेश की कुंडली में मंगल पंचम भाव का कारक है और पंचम भाव का स्वामी मंगल का गोचर वहां पर होना मध्य प्रदेश के लिए ठीक नहीं है। मध्य प्रदेश में कोई बड़ी घटना घट सकती है, मध्य प्रदेश में कोई परेशानी या आपदा आने की संभावना भी दिखाई देती है। और सबसे बड़ी बात, मध्य प्रदेश की आर्थिक स्थिति को मंगल कहीं ना कहीं कमजोर अवश्य बनाएगा।
बिल्कुल पंडित जी, ये हमने कल भी देखा जिस तरीके से मध्य प्रदेश को अभी कर्ज लेने की ज़रूरत भी पड़ रही है, कहीं ना कहीं आर्थिक स्थिति वाकई डगमगाई हुई है, ये आपने सही बताया। तो मध्य प्रदेश की स्थिति भी हम देख ही रहे हैं और पंडित जी ने भी बिल्कुल सटीक ही बताया कि जिस तरीके से हालात बने हुए हैं और आगे किस तरीके के हालात रहने वाले। पंडित जी, अगर हम अगली राशियों की बात करें तो अगली राशि, तीन राशियों की अगर हम बात करें, तुला, वृश्चिक और धनु राशि, तो किस तरीके के परिवर्तन हमें उनमें दिखाई देंगे, क्या कुछ सावधानियां उन राशि के जातकों को रखने की ज़रूरत है?
बहुत बढ़िया। और मैं अगली तीन राशियों की बात कर लेता हूँ। तुला राशि में बात करता हूँ तो देखिए, तुला राशि से सम सप्तम भाव में मंगल का गोचर है जो कि ठीक नहीं है। वैवाहिक संबंध, पार्ट, पार्टनरशिप के संबंध, व्यावसायिक संबंध और खास तौर से प्रेम संबंधों में मंगल का वहां पर गोचर ठीक नहीं है। मंगल हालांकि सप्तम भाव में रहेगा तो आपके कामकाज को वो निसंदेह आगे बढ़ाएगा और सबसे बड़ी बात, आपके यश, मान, सम्मान और आपके पराक्रम में वो बड़ी खासी वृद्धि करने जा रहा है। लेकिन घरेलू संबंधों, घरेलू मोर्चों पर वो आपको तनाव अवश्य देगा। धन संबंधी कार्यों में बाधाएं उत्पन्न होंगी। यदि आप किसी पुराने उसको लेकर परेशान है, मुकदमेबाजी को लेकर परेशान है, तो वो उठ के आपके सामने एक बार सामने आ जाएगा। तो मंगल का मेष राशि में गोचर आपके लिए ठीक नहीं। वहीं हम वृश्चिक राशि की बात करते हैं तो वृश्चिक राशि से मंगल का गोचर अब छठे भाव में हो गया। देखिए, राशि स्वामी का छठे भाव में होना ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी वो आपके शत्रुओं से आपकी रक्षा करेगा। आपको स्वास्थ्य संबंधी कार्यों में थोड़ी सी सावधानी बरतने की आवश्यकता है। मन बेहद प्रसन्न बना रहेगा, कामकाज आपका ठीक रहेगा, परंतु एक बात का ध्यान रखें, अभी भी आपकी राशि में केतु का गोचर है जो आपको अचानक गुस्सा बढ़ाकर रहेगा। देखिए, मंगल का छठे भाव में होना और आपकी राशि में केतु का गोचर आपके किसी पुराने जो आपने गलतियां की हुई हैं वो गलतियां आपके सम सम्मुख आ सकती हैं, तो थोड़ा ध्यान रखें। प्रेम संबंध, वैवाहिक संबंधों में थोड़ा सावधानी बरतें। कामकाज आपका साधारण बना रहेगा, परंतु वाहन, स्वास्थ्य, इन सारी चीज़ों को लेकर आप सावधानी अवश्य बनाए रखें। बात करते हैं अगली राशि यानी धनु राशि की। तो देखिए, धनु राशि से मंगल का गोचर पंचम भाव में और पंचम भाव का स्वामी भी मंगल है, तो संतान को लेकर जो परेशानी थी वो अब दूर होने लगेगी, मानसिक परेशानियां कम होने लगेंगी। लेकिन मंगल की चौथी दृष्टि अष्टम भाव पर है तो वो आपके स्वास्थ्य को कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव से भरा बनाएगी। कामकाज को लेकर थोड़ा सा तनाव अवश्य रहेगा, क्योंकि कामकाज के भाव का स्वामी बुध ग्रह वर्तमान में अस्त होकर पड़ा हुआ है, तो मानसिक परेशानी थोड़ी सी बढ़ सकती है। और सबसे महत्वपूर्ण चीज जो मंगल के कारण धनु राशि वाले जातकों को होने वाली है वो ये कि वर्तमान में धनु राशि का जो स्वामी ग्रह है गुरु, वो भी कहीं ना कहीं शनि के साथ युति बनाकर पड़ा हुआ है, तो हमको थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है। हम बात कर लेते हैं अगली तीन और राशि जो बची हुई हैं, मकर, कुंभ और मीन राशि की। तो देखिए, मकर राशि वाले जातकों के लिए मंगल का गोचर ठीक नहीं है, संतान, पिता और कार्य क्षेत्र में परेशानी लेकर आ सकता है। वहीं हम कुंभ राशि की बात कर लेते हैं तो कुंभ राशि के लिए मंगल का गोचर बहुत अच्छा है। पराक्रम भाव में मंगल रहेगा तो आपको यश, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा दिलाएगा, मित्रों परिजनों से वो आपको लाभ दिलाएगा। वहीं हम अंतिम राशि यानी मीन राशि की बात करते हैं तो द्वितीय भाव में मंगल कहीं ना कहीं माता को कष्ट दे सकता है, सुख में कमी ला सकता है, यश मान सम्मान में थोड़ी कमी कर सकता है और सबसे महत्वपूर्ण चीज आपके कार्य क्षेत्र में वो बाधाएं उत्पन्न अवश्य करेगा।
जी पंडित जी, तो बिल्कुल आपने हमारे दर्शकों को बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी और सभी राशि के जो जातक हैं उनके लिए भी आपने उपाय भी बताए कि किस तरीके से उन्हें उपाय करना है, किस तरीके से अपने भाग्य का समाधान वो कर सकते हैं, अगर समस्याएं तो उनको किस प्रकार दूर किया जाए। पंडित जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका इन सभी महत्वपूर्ण जानकारी को हमारे दर्शकों तक पहुँचाने के लिए। तो आज हमने आपको बताया कि मंगल का मेष राशि में प्रवेश होने पर क्या प्रभाव पड़ेगा, न सिर्फ जाति के राशक जो हैं उनको बताया, बल्कि हमने ये भी बताया कि मध्य प्रदेश पर, देशों पर और भारत पाकिस्तान या भारत चीन के जो संबंध है किस प्रकार का प्रभाव पड़ने वाला है। तो आज हमने इस विषय पर चर्चा की और अगले कल के एपिसोड में हम आपको एक और नए विषय से रूबरू कराएंगे, जिसमें पंडित जी फिर से एक बार हमारे साथ मौजूद होंगे और हमारे दर्शकों को महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। फिलहाल इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। लगातार खबरों के लिए बने रहिए ANAADI TV के साथ। नमस्कार।